स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Proveकर पर। देखो काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे सर ये वाला <clears throat> notice भेज करके कि क्या सर परीक्षाएँ कब होंगी। काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे सर क्या क्या कुछ मतलब जानकारी है पेपर्स को लेकर ही पूछ रहे थे। तो मैं आपको बता दूँ सीधी सी भाषा में जो <clears throat> प्रशिक्षण संस्थान है जो बीटीसी कराते हैं, जैसा कि काफ़ी सारे बच्चे हैं पहले के भी पढ़े हुए हैं बच्चे जो मृतक आश्रित होते हैं वो बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे जिनके बैक लगा हुआ आता है वो बच्चे होते हैं, कई प्रकार के सेवारत बच्चे होते हैं ना <clears throat> जिनका प्रशिक्षण तेरह पंद्रह में, इक्कीस में है ना, तेईस में, इसके बाद में सत्रह उन्नीस वाले, बाईस द्वितीय सेमेस्टर वाले, तेईस वाले, इन सभी बच्चों के लिए ये कहा गया है इस नोटिस में कि जो परीक्षाओं के आवेदन पत्र हैं वो सात बारह तेईस से तेरह बारह दो हजार तेईस तक पूरित किए जाएँगे। आप लोग स्कूल में जाकर के पहले तो पता करें। दूसरा वेबसाइट भी दिया गया है आपके सामने W W W dot U P D L Ed exam dot in. लेकिन बच्चे पूछ रहे हैं काफी सारे कि सर क्या पेपर होगा, इसी महीने में होगा, कब होगा। बच्चों की समस्या तो ये है, है ना, बच्चों को इससे मतलब नहीं है कि फार्म भरा जाएगा तो वो तो भर ही जाएगा। बच्चों को मतलब है कि सर पेपर कब होगा। मेन समस्या उनकी पेपर की है, उनको ये जानना है सिर्फ पेपर कब होगा और किसी समस्या से मतलब नहीं। <clears throat> देखो उससे पहले मैं आपको बता दूँ, जो बच्चे जैसे प्रसाद जो परीक्षा शुल्क रखी गई है बच्चों के लिए वो छह सौ रुपए। काफी सारे स्कूलों में क्या होता है टीचर्स ज्यादा ज्यादा रुपए मांग लेते हैं, मांगते हैं ना। इसके बाद में दूसरी चीज आपको मैं बता दूँ, परीक्षा फीस के बाद में जैसे जिन बच्चों का प्रवेश पत्र उन्हीं बच्चों का मिलेगा जिन बच्चों ने प्रशिक्षण कार्य पूर्ण कर लिया होगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक लाइन लिखी हुई है, महत्वपूर्ण डीएलएड प्रशिक्षण बैच 2022 के परीक्षा शुल्क निर्धारित वेबसाइट इतने पर ऑनलाइन जमा किए जाने की व्यवस्था की गई है। प्रशिक्षार्थियों के परीक्षा शुल्क छह सौ रुपए मात्र प्रति प्रशिक्षार्थी की दर से देय होगी। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन में किए जाने वाली प्रविष्टियों को भली भांति जांच व मिलान करने के उपरांत ही आवेदन को सेव करते हुए सुरक्षित करें। इसमें किसी भी त्रुटि के लिए प्राचार्य डाइट संबंधित संस्था उत्तरदायी नहीं होगा, है ना, संस्था ही उत्तरदायी होगा। प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश को इस निर्देश के साथ प्रेषित है कि संबंधित निजी डीएलएड बीटीसी संस्थानों को उपरोक्त निर्देश से अवगत कराना सुनिश्चित करें। उक्त दिए गए निर्देशों के अनुसार निर्धारित समयावधि के भीतर डीएलएड बीटीसी द्वितीय एवं चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा 2023 हेतु ऑनलाइन आवेदन पूरित करते हुए परीक्षा शुल्क जमा की रसीद एवं नामावली समस्त प्रशिक्षण बैचों की दिनांक अठारह बारह दो हज़ार तेईस तक अधोहस्ताक्षरी कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। उक्त निर्धारित तिथि में कार्रवाई नहीं किए जाने पर अथवा परीक्षा में सम्मिलित होने से कोई प्रशिक्षणार्थी वंचित रहता है तो संपूर्ण उत्तरदायित्व आपका होगा। ठीक है, आपसे ये कहा गया है। देखो, आपको बता दें, अगर परीक्षा की मैं बात करूँ कि परीक्षा कब तक होने की संभावना हो सकती है, उसको लेकर के अगर मैं बात करूँ, उससे पहले यहाँ पर आप एक चीज और पढ़ लीजिए कि निदेशक राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ, समस्त प्राचार्य प्रबंधक निजी बीटीसी डीएलएड प्रशिक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश को इस आशय से प्रेषित है कि संबंधित जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान से संपर्क कर अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र दिनांक सात बारह दो हजार तेईस से तेरह आठ दो हजार तेईस तक पूरित करना सुनिश्चित है, है ना। ये जो आपका नोटिस आया, अब मैं आपको बता दूँ, जो परीक्षा आपकी है, आप लोगों ने देख ही लिया है कि फॉर्म जो है हमको कब तक देने हैं, वहां पर आप लोग देख सकते हैं जो लास्ट डेट रहेगी वो अठारह बारह दो हजार तेईस तक रहेगी। अब जब फॉर्म भर जाते हैं उसके लगभग पंद्रह दिन का हेर फेर रहता है कि आपके एग्जाम डेट आ जाए, एग्जाम आपके शुरू हो जाते हैं लगभग पंद्रह दिन का। हम अगर इसमें पंद्रह दिन भी अट्ठारह के बाद में अगर हम बारह ही प्लस कर दें तो आप आसार ये कर सकते हैं, हो सकता है अगर थोड़ा जल्दबाजी में काम किया गया, जल्दी काम किया गया, तो दिसंबर का लास्ट वीक भी आपके पेपर के लिए हो सकता है, इससे ये अनुमान लगाया जा सकता है। नहीं तो आपके जनवरी के फर्स्ट वीक में आपके एग्जाम, या आप हम ये मान के चलते हैं कि आप जनवरी का सेकेंड वीक मान लीजिए कि सेकेंड वीक में hundred plus one percent confirm है, हंड्रेड परसेंट आप कंफर्म समझ लीजिए, क्योंकि देखो अठारह बारह दो हजार तेईस तक तो वो सारी चीजें वहां पर विधिवत तरीके से कागज पहुंचाए जाएंगे। इसके बाद में क्या होगा, आपकी परीक्षा तारीख निश्चित की जाएगी, आपके लिए प्रवेश पत्र जारी कराए जाएंगे, मतलब सेंटर बनाए जाएंगे, उसमें प्रवेश पत्र जारी भी करना पड़ेगा उनको, बहुत सारे काम होंगे। तो हम मानते हैं कि पंद्रह दिन उनको कम से कम चाहिए परीक्षा फॉर्म के बाद में, कम मिनिमम पंद्रह दिन उनको चाहिए होते हैं। उसी हिसाब से आप अनुमान लगा सकते हो कि दिसंबर का लास्ट वीक तो बहुत असंभव लग सकता है एक बार, लेकिन जनवरी का फर्स्ट या सेकेंड वीक हम मान सकते हैं। फिर भी आपके पास समय ज्यादा नहीं है, सिर्फ दिसंबर में आज पांच तारीख हो चुका है, पच्चीस छब्बीस दिन इधर हैं। हम कहते हैं अगर जनवरी के फर्स्ट सेकेंड वीक में भी होते हैं तो टोटली एक महीना मान लीजिए। अच्छे से तैयारी करना है, जिन बच्चों का एग्जाम है डेली क्लास को करिए, कंटिन्यू क्लास में आइए, क्लास को गैप नहीं करना है। अपने सभी दोस्तों को भी बताइए हमारे चैनल के बारे में, <clears throat> ताकि सारे बच्चे डेली क्लास को कंटिन्यू कर पाए। ठीक है भाई, यही सारी चीजें बताने आए थे। काफी सारे बच्चे परेशान हैं, तो फीस आप लोग परीक्षा फॉर्म के लिए रेडी रहिए, सारे डॉक्यूमेंट तैयार रखिए, जो भी वहां पर लगे वो आप लोग दीजिएगा। छह सौ रुपये फीस लगेगा।
अपना भरिएगा और आपको कोई भी परीक्षा फॉर्म में गलती नहीं करनी है, सारी ज़िम्मेदारी डाइट और आपके प्रशिक्षण संस्थान की ही होगी। साथ ही साथ ज़िम्मेदारी उनकी तो होती है, लेकिन वो लोग फॉर्म आपसे भराते हैं। तो आपको भी फॉर्म को सुनिश्चित करना है, सारी चीज़ें विधिवत तरीके से, सही तरीके से भरनी है, कोई भी गलती नहीं करनी है, ठीक है? क्योंकि गलतियाँ हो जाती हैं, फिर सुधार कराना बहुत मुश्किल होता है, ये चीज़ आप भी जानते हो। तो थोड़ा पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, अपने सभी दोस्तों को बताइए, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।